हलो गाइज रादे रादे वेलकम चुवार किचन सो होप आप सब अच्छे होंगे आज आपके लिए फिर से लाई हूँ बहुत ही इजी और बहुत ही मज़ेदा रेसिपी आज हम बनाने वाले हैं दही तड़का घर पे अगर कुछ ना हो और कुछ मज़ेदार खाने का दिल ह तो आप दही तड़का ज़रूर ट्राए कर सकते हैं इसको आप राइस के साथ सफ करें तो आएए करते हैं स्टार्ट इदर मैंने ले लिया था पैन, मैं बना मैं डाल söyl can, आप चाहो तो आप और गर या उइसको कर सकते हैं लदर का सकते है एगर मैं डाल सबस्तिया ह अगर मैं कर रही हूं अगर चाहो तो इसको थिक भी रख सकते हैं पट मैं हम राइस के साथ इसको सर्फ करते हैं तो इसके साथ होड़ा सा पतला ही अच्छा लगता है इधर ओयल भी हो गया था एड़ करा मैंने कुमिन सीट्स जीरा मस्टर्ड सीट्स राई एं दन हींग और अगर आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हैं इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे उसके बाद हम इसमें आड कर रहे हैं अनियन भी मैंने थोड़े बड़े साइज में कट करें इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अगर आप ऐसे कट करेंगे तो उसके बाद हम इसमें अधेर सारी curry leaves इसको skip नहीं करना क्योंकि इसका flavor इसमें बहुत ही अच्छा आता है इसको भी हम थोड़ा सब भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें add करेंगे जो हमारे मसाले हैं सबसे पहले यूज कर रहे हैं रेड चिली कश्मीरी लाल मिर्च बहुत अच्छा flavor भी देगी और color भी देगी उसके बाद हम add करेंगे turmeric salt and then गरम मसाला अगर आप चाहो तो इसमें धनिया पाउटर भी यूज कर सकते हैं इसको भी हम थोड़ासा भून लेंगे जो इसका कच्छापन है मो निकल जाएगा तो उसके बाद हमने क्या करना है फ्लीम को कर देना है और इसको थोड़ासा ठंडा होने देना है और इसमें हम add कर देंगे फिर curd अगर आप फ्लीम on में add करेंगे encant तो curd फट जाएगी तो इ गार्णिश कर रहे हैं करेंडर लीव्स के साथ देखिए और इसको आप राइस के साथ सर्फ करें आईए इसको करते हैं सर्फ तब तक आप अपना ख्यार रखिए राधे राधे